नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका agri udaan के यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों आज हम आपको फुल agriculture का एक प्रैक्टिस सेट सॉल्व करवाएंगे। तो यह हमारा प्रैक्टिस सेट नंबर दो है। इससे पहले भी मैंने एक प्रैक्टिस सेट सॉल्व करवाया है जो कि प्लेलिस्ट पे आपको मिल जाएगा। जो व्यूअर हमारे साथ में नए जुड़े हैं वो इसे प्लेलिस्ट पे जा कर के देख सकते हैं। और यह जो प्रैक्टिस सेट है स्पेशली हमने UPCATET की तरफ से बनाया हुआ है, लेकिन इसमें जो हमने क्वेश्चन रखे हैं वह BHU, ICAR या किसी भी अन्य agriculture से रिलेटेड कॉम्पिटिटिव exam में जो क्वेश्चन पूछे जाते हैं उसकी दृष्टि से बहुत ही महत्वपूर्ण है। तो चलिए आपको बता देते हैं कि आपको इस वीडियो को अंत तक देखना है और जो भी क्वेश्चन इसमें हमने रखे हैं अकॉर्डिंग टू सब्जेक्ट ही रखे हैं, तो आपको एक इसके साथ साथ में आइडिया मिल जाएगा कि आपको किस तरीके से और किस सब्जेक्ट में कितनी मेहनत करनी है। तो हमने यहाँ पे एक कंप्लीट सेट लिया है, ये UPCATET की दृष्टि से यहाँ पे साठ क्वेश्चन हमने लिए हैं। इन साठ क्वेश्चनों में जो UPCATET में पूछे जाते हैं इसमें एग्रोनॉमी जो होती है वहाँ से पंद्रह क्वेश्चन आते हैं और सॉइल साइंस जो होती है उसके दस क्वेश्चन आते हैं और हार्टिकल्चर से पंद्रह क्वेश्चन आते हैं और एनिमल हस्बेंड्री से दस क्वेश्चन आते हैं और agriculture इंजीनियरिंग जो रहती है वहाँ से दस क्वेश्चन आते हैं। तो कुल मिलाकर के जो टोटल क्वेश्चन होते हैं वो साठ होते हैं, ठीक है। और आपको हम यहाँ पे जो प्रैक्टिस सेट सॉल्व करवाएंगे इसमें हमने अकॉर्डिंग टू सब्जेक्ट और क्वेश्चन सेम लिए हैं, तो इससे आपको पता चल जाएगा किस किस तरीके से और किस टॉपिक से किस तरीके के क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो चलिए आप हमारे साथ इस वीडियो को अंत तक देखिए और सॉल्व करिए क्वेश्चन को। हो सके तो अपने आप से पहले सॉल्व करते रहिए वीडियो को पुश कर करके, नहीं तो आपको हम साथ साथ में सॉल्व करवाते रहेंगे। तो चलिए पहला क्वेश्चन है, मेस्टन हल से बने कोण का आकार होता है। यहाँ पर पहला ऑप्शन है आठ सेंटीमीटर, दूसरा है बारह सेंटीमीटर, तीसरा है पंद्रह सेंटीमीटर, फिर है बीस सेंटीमीटर, ठीक है। तो यहाँ पर अगर आकार की बात जब करता है तो दोस्तों जो आकार, इसका मतलब कोण का आकार जो होता है वो होता है चौड़ाई गुणे गहराई, ठीक ना। मतलब हल द्वारा जो जुताई की जाती है तो कितना चौड़ा और कितना गहरा बनता है, लेकिन यहाँ पे चौड़ाई से बात कर रहा है तो इसका जो करेक्ट आंसर होगा वो हो जाएगा पंद्रह सेंटीमीटर, ठीक है। और अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर दो, सीधा फार किस हल में पाया जाता है, ठीक है। तो यहाँ पे सीधे फार की बात कर रहा है। जो सीधा फार होता है वो पहला ऑप्शन है मेस्टन हल, दूसरा है शाबाश हल, तीसरा है वाह वाह हल और चौथा है विक्ट्री हल। तो आपको ये ध्यान में रखते हुए चलना है कि यहाँ पे एक फार से क्वेश्चन उठ रहा है तो आपको जितने भी हल वगैरह हैं उनके फार आपको देख लेने हैं किस तरीके के पाए जाते हैं, मतलब क्या उनका प्रकार रहता है उसमें। तो यहाँ पे जो सीधा फार होता है वो विक्ट्री हल में पाया जाता है, ऑप्शन नंबर चार होगा यहाँ पे। अगला क्वेश्चन है, हाल में वर्ट, लगे वर्टिकल क्लेविस से नियंत्रित किया जाता है। दोस्तों ये जो क्लेविस होते हैं ये हरीश में लगे होते हैं, हरीश के अग्रभाग पर, जिससे हम लोग माच को या किसी मतलब यंत्र को जोड़ते हैं, मतलब जो उसको चलाता है, ठीक है। तो कोण की इसमें ऑप्शन दे रखा है कोण की चौड़ाई, कोण की गहराई और चौड़ाई, कोण की गहराई और सभी। ये जो क्लेविस होते हैं दो टाइप के होते हैं, एक वर्टिकल होता है और एक हॉरिजॉन्टल होता है। तो यहाँ पे वर्टिकल की बात कर रहा है तो इसके द्वारा क्या होता है, गहराई, इसकी जो कोण की गहराई होती है उसको नियंत्रित किया जाता है, सी ऑप्शन, ठीक है। फिर अगला क्वेश्चन है, ये दोस्तों इंजीनियरिंग चल रही है और इंजीनियरिंग के यहाँ पे दस क्वेश्चन हैं। तिकोनिया हैरो में खूंटियाँ लगी होती हैं, एक भुजा पर, दो भुजाओं पर, तीन भुजाओं पर या इनमें से कोई नहीं। तो जो तिकोनिया हैरो होता है दोस्तों वहाँ पर तीन कोने होते हैं, उन पे जो है पट्टियाँ लगी होती हैं। तो यहाँ पर जो करेक्ट आंसर होगा वो हो जाएगा तीन भुजाओं पर, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, स्प्रेयर का प्रयोग कहाँ किया जाता है? तो पहला ऑप्शन है धूल रसायन छिड़काव, दूसरा है द्रव रसायन छिड़काव, तीसरा है द्रव व धूल दोनों छिड़काव और चौथा ऑप्शन है वो है इनमें से कोई नहीं। तो यहाँ पे जो करेक्ट आंसर है इस क्वेश्चन का वो है द्रव रसायनों के छिड़काव। तो यहाँ पे ये आंसर हो जाएगा बी, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, जिस उपकरण से ज़मीन में बीज डालते हैं उस उपकरण का नाम, डिबलर, ट्रांसप्लांटर, सीड ड्रिल या सीड कम फर्टिलाइज़र। तो यहाँ जो करेक्ट आंसर है वो है सीड ड्रिल, ठीक है। सीड ड्रिल द्वारा बीज डालते हैं। अगला क्वेश्चन है, वाह वाह कल्टीवेटर में खुरपों की संख्या कितनी होती है? सात, नौ, तीन, पाँच, ठीक है। तो यहाँ पर जो वाह वाह कल्टीवेटर होता है उसमें जो खुरपों की संख्या होती है वो होती है पाँच, ठीक है, चौथा ऑप्शन।
अगला है, डिबलर में खूंटियों की संख्या कितनी होती है? बीस, सत्ताईस, तीस, नौ। तो जो डिबलर होता है उसमें खूंटियों की संख्या होती है सत्ताईस, और यह बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, बहुत बार एग्जाम में पूछा जा चुका है। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर नौ, शक्ति चालित गन्ना कोल्हू की कार्य क्षमता प्रतिदिन होगी। यहाँ पे मतलब ये पूछ रहा है कि एक दिन में शक्ति चालित कोल्हू कितना गन्ना पेर सकता है। तो यहाँ पे पहला ऑप्शन है पच्चीस कुंटल प्रतिदिन, फिर है अस्सी कुंटल प्रतिदिन, फिर है एक सौ अस्सी कुंटल प्रतिदिन, फिर है दो सौ अस्सी कुंटल प्रतिदिन। यहाँ जो प्रतिदिन की अगर बात कर रहा है तो किसी भी कार्य का जो प्रतिदिन होता है वो आठ घंटे तक माना जाता है, ठीक है। प्रत्येक दिन का जो आठ घंटे का कार्य होता है उसी को बोलते हैं। तो यहाँ पे जो करेक्ट आंसर हो जाएगा हो जाएगा अस्सी कुंटल प्रतिदिन। अगला है, पश्चालित कोल्हू से रस निकाला जा सकता है। मतलब जो पश्चालित कोल्हू होता है उसे कितना रस निकाला जा सकता है पेरते समय। तो यहाँ पहला ऑप्शन है साठ से पैंसठ परसेंट, दूसरा है सत्तर से पचहत्तर परसेंट, तीसरा है अस्सी से पचासी परसेंट और चौथा है पचास से पचपन परसेंट। तो इसका जो करेक्ट आंसर है वो साठ से पैंसठ परसेंट हो जाएगा। पहला ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट आंसर है, ठीक है। अगर यहाँ पे शक्ति चालित की बात करता तो शक्ति चालित में ये हो जाता है सत्तर से पचहत्तर तक चला जाता है, ठीक है, या पैंसठ से सत्तर पचहत्तर इस तरीके से होता है। लेकिन यहाँ पे जो करेक्ट आंसर इसका है पहला ही है। चलिए अगला क्वेश्चन है, ये दोस्तों दस थे इंजीनियरिंग के क्वेश्चन। अब देखेंगे हम क्वेश्चन है लैक्टोमीटर रीडिंग क्या होती है। तो जीरो से बत्तीस, जीरो से चालीस, तीस से बत्तीस, अट्ठाईस से बत्तीस। तो जो लैक्टोमीटर रीडिंग होती है दोस्तों वो होती है जीरो से चालीस होती है। इसके द्वारा दूध की शुद्धता नापी जाती है। तो ये आप जो हम क्वेश्चन ले रहे हैं ये एनिमल हस्बेंड्री के हैं और ये भी दस क्वेश्चन रहेंगे। तो आपको अच्छे से देखते चलना है और एनालाइज करना है कि इसी तरीके से क्वेश्चन आते हैं, जहाँ जहाँ से जिस तरीके से क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं तो आप उनको करते चलिए। और हम आपको इस टाइम टू टाइम ऐसे ही प्रैक्टिस सेट देते जाएंगे, तो आप हमारे साथ जुड़े रहें और चैनल को ज़रूर विजिट करते रहें। वहाँ पर भी आपको अच्छे से अच्छे वीडियो मिल जाएंगे जो आपको एग्जाम में काफ़ी हेल्प करेंगे। अगला क्वेश्चन है, दूध में प्रोटीन का कितना प्रतिशत भाग केसीन के रूप में पाया जाता है? तो पहला ऑप्शन है साठ परसेंट, फिर है सत्तर परसेंट, फिर है अस्सी परसेंट, फिर है नब्बे परसेंट। तो यहाँ जो करेक्ट आंसर होगा, जो केसीन दूध में पाई जाती है तो वो जो होती है दूध को सफ़ेद रूप में होती है और ये प्रोटीन एक होती है, तो यहाँ पे अस्सी परसेंट इसका भाग होगा। अगला क्वेश्चन है, दूध दूहने की सबसे अच्छी विधि है, मतलब दूध को जब दूहते हैं तो किस विधि से हम दूध की दुहाई करें जो सबसे अच्छा होगा? तो पहला ऑप्शन है चुटकी विधि, दूसरा है पूर्ण हस्त विधि, फिर है अंगूठा विधि, फिर है इनमें से कोई नहीं। तो दूध दूहने की सबसे अच्छी जो विधि होती है वो होती है पूर्ण हस्त विधि, बी ऑप्शन।
अगला क्वेश्चन है, रानी खेत बीमारी संबंधित है, मतलब रानी खेत जो बीमारी है किससे, किसमें हो जाती है? तो मुर्गियों से, बकरी, फिर गाय, फिर भेड़। तो जो रानी खेत होती है वो दोस्तों मुर्गी से संबंधित होती है, यहाँ पे पहला ऑप्शन हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, सबसे ज़्यादा गर्मी सहन करने वाला पशु है। तो देखेंगे यहाँ पे पहला ऑप्शन है भेड़, दूसरा ऑप्शन है हाथी, तीसरा है ऊंट, चौथा है सुअर। तो यहाँ जो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा, सबसे ज़्यादा गर्मी यहाँ सह सकता है तो हो जाएगा ऊंट, ठीक है, यहाँ पे करेक्ट आंसर है सी, ठीक है। फिर अगला क्वेश्चन है, सर्रा रोग किससे संबंधित है? तो यहाँ पे पहला ऑप्शन है मुर्गी, दूसरा है भेड़, फिर है बकरी, फिर है ऊंट। तो सर्रा रोग दोस्तों जो होता है वो होता है ऊंट से संबंधित, तो यहाँ पे करेक्ट आंसर जो हो जाएगा वो ऊंट हो जाएगा। और सर्रा रोग बहुत इंपॉर्टेंट है, ये ये भी पूछ दिया जाता है कि सर्रा रोग किसके द्वारा होता है, तो ये प्रोटोजोआ द्वारा होता है, आप ध्यान रखेंगे इसको, ठीक है। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर सत्रह कि भेड़ में पूंछ काटना कहलाता है। जो भेड़ होती है उसको जब उसकी जब पूंछ काटते हैं तो उस क्रिया को क्या कहते हैं? कलिंग, फ्लशिंग, कास्टिंग या डॉकिंग। तो जो भेड़ की पूंछ काटना होता है उसको हम लोग डॉकिंग कहते हैं, इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा डी। अगला क्वेश्चन है, डिबीकिंग किससे संबंधित है? पहला ऑप्शन है बकरियों से, फिर है भेड़ से, फिर है मुर्गियों से, फिर है इनमें से कोई नहीं। डिपीकिंग दोस्तों जो होता है ये मुर्गियों से संबंधित होता है और इसका मतलब ये होता है कि जो मुर्गियों में चोंच होती है उसको काट दिया जाता है, जिससे कि वो मतलब जिस समय लड़ाई करती हैं पंख ना एक दूसरे के नोचें और अंडों को ना फोड़ें, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, मुर्गियों के शरीर का औसत तापमान क्या है? ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ज़्यादातर एग्जामों में पूछा जाता है। तो पहला ऑप्शन है 120 फ़ारेनहाइट, दूसरा है 107 फ़ारेनहाइट, तीसरा है 105 फ़ारेनहाइट, चौथा है 101 फ़ारेनहाइट। तो यहाँ पे जो करेक्ट आंसर होगा वो 107 फ़ारेनहाइट है, वो बहुत इंपॉर्टेंट यह क्वेश्चन है। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 20 है कि भेड़ के प्रौढ़ मादा एडल्ट फीमेल जिसको बोलते हैं को क्या कहते हैं? किड, सॉ, ईव, डोए, ठीक है। तो यहाँ जो करेक्ट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ईव, सी ऑप्शन, ठीक है। अब ये दोस्तों जो क्वेश्चन थे यह एनिमल हस्बेंड्री के हो गए, तो टेन इंजीनियरिंग के हो गए, टेन एनिमल हस्बेंड्री के हो गए। अब आगे देखेंगे अगला क्वेश्चन, आलू तथा शकरकंद पुर्तगालियों द्वारा भारत में कब लाई गई? तो ये हार्टिकल्चर के क्वेश्चन हैं और यहाँ पे हार्टिकल्चर के जो क्वेश्चन रहेंगे वो पंद्रह रहेंगे। तो आप देखते चलिए कहाँ से कितने क्या क्वेश्चन आ रहे हैं, किस तरीके आ रहे हैं, आपको काफ़ी हेल्प करेंगे एग्जाम की तैयारी में। तो यहाँ पे पहला ऑप्शन है अठारहवीं शताब्दी, दूसरा है बीसवीं शताब्दी, फिर है चौदहवीं शताब्दी, फिर है सोलहवीं शताब्दी।
तो जो इसका करेक्ट आंसर होगा वो हो जाएगा सोलहवीं शताब्दी, चौथा ऑप्शन। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन है, मानसून किस भाषा का शब्द है? बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और बहुत बार एग्जाम में पूछा जा चुका है, इसको आप अच्छे से याद रखेंगे। तो आप जो है क्लाइमेटोलॉजी को अच्छे से रीड कर लें, वहाँ से ये सब कुछ मिल जाएगा। तो पहला ऑप्शन है फ्रेंच, दूसरा है लैटिन, फिर है ग्रीक, फिर है अरबी। तो यहाँ जो करेक्ट आंसर हो जाएगा, जो मानसून है दोस्तों वो एक अरबी शब्द है, तो यहाँ करेक्ट आंसर हो जाएगा चौथा। फिर है तेईस number question, I V R I Indian veterinary research institute कहाँ स्थित है? नई दिल्ली, हरियाणा, उत्तर प्रदेश, महाराष्ट्र। तो यहाँ पे इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा जो I V R I V R I है ये दोस्तों यूपी में पड़ता है। आपको ध्यान रखना है, कभी कभार ऐसे पूछ दिया जाता है स्टेट से रिलेटेड, ठीक है। और अगर यहाँ पे ये ना होता तो आई वी आर आई जो है इज्जत नगर बरेली में है। तो आप इस तरीके से भी ध्यान रखेंगे किस स्टेट में पड़ता है। अगर ये मान लीजिए कि राष्ट्र दे देते हैं तो राष्ट्र को भी ध्यान रखना है, तो इस तरीके से भी आप इसको याद रखेंगे। अगला क्वेश्चन है, किसान दिवस कब मनाया जाता है? बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। जैसे 21 मार्च, 5 सितंबर, 16 जुलाई और 23 दिसंबर। ये UPCATET के एग्जाम में कई बार पूछा जा चुका है, तो आप इसको अच्छे से ध्यान देंगे। तो ये है 23 दिसंबर, ठीक है। फिर अगला क्वेश्चन है, कृषि रसायनी के रस, जो कृषि रसायनिकी है उसके पिता कौन है, मतलब पितामह कौन है? पहला ऑप्शन है वी वी डाकू चेव, दूसरा है लेवासिये, फिर है जे वी लिविंग, फिर है जेंथ्रोटूल। यहाँ दोस्तों कृषि रसायनिकी की बात कर रहा है तो यहाँ पे जे बी लिविंग होंगे। अगर नॉर्मल बोलता कि रसा, मतलब रसायन विज्ञान के पिता हैं तब जाकर के लेवासी हो जाता, लेकिन यहाँ पे क्या होगा, लिविंग। चलिए अगला क्वेश्चन है, पौधों की वृद्धि नापने का कौन सा यंत्र है? बहुत इंपॉर्टेंट है और यंत्रों से रिलेटेड एक क्वेश्चन ज़्यादातर एग्जाम में पूछा जाता है, तो आप जितने भी यंत्र हैं उनको अच्छे से रीड कर लें। तो इसका जो करेक्ट आंसर, पहला ऑप्शन है टेंसियोमीटर, दूसरा प्लाइनीमीटर, फिर है पिक्नोमीटर, फिर है कैस्कोग्राफ। जो इसका करेक्ट आंसर है वो है कैस्कोग्राफ, ठीक है, डी ऑप्शन। अगला क्वेश्चन है, पेलाग्रा रोग जिसको गंजापन बोलते हैं किस विटामिन के द्वारा होता है? तो यहाँ पे विटामिन, पहला ऑप्शन है विटामिन बी वन, दूसरा है विटामिन बी टू, फिर है विटामिन बी फाइव, फिर है विटामिन बी ट्वेल्व। तो इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा दोस्तों विटामिन बी फाइव हो जाएगा। लेकिन अगर मान लीजिए ये नहीं दे रखा होता, अकॉर्डिंग टू ऑप्शन यहाँ पे मैंने किया है, तो ये अगर ना होता तब के केस में अगर करेक्ट बोला जाए तो विटामिन बी थ्री होता है, वो ध्यान रखेंगे, ठीक है, बी थ्री। ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसको ध्यान रखेंगे, ठीक है।
फिर है डॉक्टर एन ई बोरलाग को नोबेल पुरस्कार कब प्राप्त हुआ? ये क्वेश्चन काफ़ी इंपॉर्टेंट और बहुत ज़्यादा एग्जाम में पूछा जाता है। तो पहला ऑप्शन है उन्नीस सौ सतासी, दूसरा है उन्नीस सौ छियासी, तीसरा है उन्नीस सौ सत्तर और चौथा है उन्नीस सौ नब्बे। तो आप ध्यान रखेंगे जो इनको नोबेल प्राइज़ दिया गया था उन्नीस सौ सत्तर में दिया गया था। अब इनको तो नोबेल प्राइज़ दिया गया था, अगर यहाँ पे एम एस स्वामीनाथन होते तो उनको जो है खाद्य पुरस्कार दिया गया था। इन सभी पुरस्कारों को आप ध्यान से पढ़ लें, ठीक है। फिर है सेरीकल्चर में किसका अध्ययन किया जाता है? agriculture से रिलेटेड एक क्वेश्चन ये जो अध्ययन होते हैं वहाँ पे भी आ जाता है। ये जूलॉजी और agriculture दोनों को कंबाइंड रूप से करता है। तो यहाँ पे पहला ऑप्शन है मधुमक्खी, दूसरा है रेशम कीट, फिर है केचुआ, फिर है मछली। तो सेरीकल्चर क्या होता है दोस्तों? ये होता है रेशम कीट से संबंधित, रेशम कीट का पालन ही क्या कहलाता है? सेरीकल्चर कहलाता है, ठीक है। अगला क्वेश्चन है राष्ट्रीय बीज निगम की स्थापना कब हुई? तो पहला ऑप्शन है उन्नीस सौ तिरसठ, फिर है दूसरा उन्नीस सौ छाछठ, फिर है उन्नीस सौ उनहत्तर, फिर है उन्नीस सौ साठ। अब एनएससी की बात कर रहा है, इसको शॉर्ट फॉर्म में बोलेंगे एनएससी नेशनल सीड कॉरपोरेशन। तो इसकी जो स्थापना है वो उन्नीस सौ तिरसठ में हुई थी, पहला ऑप्शन इसका करेक्ट हो जाएगा। फिर है बीज सूचकांक क्या है? हज़ार दानों का भार, सौ दानों का भार, पचास दानों का भार और पाँच सौ दानों का भार। देखिए यहाँ पे सीड साइंस से रिलेटेड भी ये सब एग्रोनॉमी के अंतर्गत आ जाते हैं या जनरल agriculture से रिलेटेड भी होते हैं, ये सभी क्वेश्चन वहीं से हैं, ठीक है। तो यहाँ पे पहला क्वेश्चन जो बीज सूचकांक की बात कर रहा है, तो बीज सूचकांक जो होता है वो हज़ार दानों का भार होता है। ये टोटल एग्रोनॉमी के क्वेश्चन थे दोस्तों, ठीक है। और यहाँ पे जो एग्रोनॉमी से क्वेश्चन थे वो पंद्रह रहते हैं, ठीक है। और हमने आपको हार्टिकल्चर बता दिया था, यहाँ पे पहले एग्रोनॉमी है, कोई दिक्कत नहीं है, आप देख लीजिए अच्छे से। तो आप ध्यान देंगे यहाँ पे बीज सूचकांक की जब बात कर रहा है तो सौ दानों का भार हो जाएगा। अगर यहाँ पे टेस्ट वेट की बात करता है, ठीक है, ये क्वेश्चन पूछा जाता है, ध्यान रखेंगे आप। टेस्ट वेट एक होता है, ठीक है, तो जो टेस्ट वेट होता है वो होता है दोस्तों हज़ार दानों का भार, ठीक है। कितना होता है? हज़ार दानों का भार। बीज सूचकांक कितने का होता है? सौ दानों का भार। अगला क्वेश्चन, खाद्यान्न फसलों में सर्वाधिक उत्पादकता किसकी है? धान, ज्वार, गेहूं, मक्का। तो यहाँ पे जो करेक्ट आंसर हो जाएगा, जब उत्पादकता की बात करेगा तो दोस्तों सबसे ज़्यादा उत्पादकता मक्का की है। फिर अगला क्वेश्चन है कि बाजरे की प्रमुख व्याधि क्या है? अरगट, हरित बाल रोग, कंद रोग और सभी। तो यहाँ पे देखिए सभी रोग जो होते हैं वो बाजरे में पाए जाते हैं, तो इसका आंसर हो जाएगा सभी। और यहाँ से देखना ये अरगट बहुत ज़्यादा क्वेश्चन एग्जाम में पूछा जाता है, कभी कभार हरित बाल भी रोग पूछ दिया जाता है। तो ये आप सभी रोग याद रखेंगे, लेकिन यहाँ मैंने सभी दे दिए इसलिए कि आप इसको अच्छे से याद रख सकें, क्योंकि ये बहुत इंपॉर्टेंट है। और जब भी बाजरे से क्वेश्चन आता है तो ज़्यादातर इस क्वेश्चन के पूछे जाने की संभावना बहुत रहती है।
फिर है जोहनसन घास किस खरपतवार का नाम है? तो यहाँ पे देखिए आप कुछ जो है वीड साइंस से भी क्वेश्चन एक आध हैं। तो पहला है कांस, दूसरा है दुब घास, फिर है मोथा, फिर है बरू घास, और ये सब एग्रोनॉमी में आ जाता है agriculture से रिलेटेड। तो यहाँ पे जो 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 हंसन घास होती है दोस्तों, ठीक है, वो कहते हैं बरू घास को। किसको कहते हैं? बरू घास को। यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा चौथा। फिर अगला क्वेश्चन है, गेहूं की फसल का प्रमुख जैव उर्वरक कौन सा है? ठीक है, तो पहला है एजोला, दूसरा है एजोस्पाइलम, फिर है पीएसबी, फिर है एजेटोबैक्टर। तो यहाँ पे आंसर करेक्ट जो होगा हो जाएगा एजेटोबैक्टर, चौथा ऑप्शन। फिर है मृदा में कार्बन डाइऑक्साइड की मात्रा पाई जाती है। देखिए दोस्तों, पहले दस इंजीनियरिंग, दूसरे दस एनिमल हस्बेंड्री, फिर पंद्रह एग्रोनॉमी से हो गए। अब ये फर्स्ट ईयर की एग्रोनॉमी में ही सॉइल साइंस पाई जाती है। तो यहाँ से देखिए छत्तीसवां मतलब दस दस जो आप क्वेश्चन रहेंगे वो किसके होंगे? सॉइल साइंस के। तो छत्तीस नंबर से शुरू होता है मृदा विज्ञान। तो यहाँ पे पहला क्वेश्चन है, मृदा में कार्बन डाइऑक्साइड की मात्रा पाई जाती है, तो जीरो दशमलव जीरो तीन परसेंट, दूसरा है जीरो दशमलव तीन जीरो परसेंट, फिर है तीन परसेंट, फिर है दो दशमलव पाँच परसेंट। अब यहाँ पे बहुत ध्यान से समझने वाली बात है, ये मृदा की बात कर रहा है, वायुमंडल की बात नहीं कर रहा है, और ये बहुत कन्फ्यूजन रहता है लोगों को। तो यहाँ पे जो करेक्ट आंसर ये हो जाएगा, इसकी जो मात्रा एग्जैक्ट होती है वो जीरो दशमलव दो पाँच से लेकर के और जीरो दशमलव थ्री जीरो होती है, ठीक ना, थ्री जीरो होती है। तो आपको ये करेक्ट मानना है। और जो ये पहला वाला ऑप्शन है ये है वायुमंडल वाला, कि वायुमंडल में कार्बन डाइऑक्साइड की मात्रा कितनी पाई जाती है, इसमें कंफ्यूज नहीं होना है। अगला क्वेश्चन है, मृदा में खनिज पदार्थ की मात्रा होती है। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, कभी खनिज पदार्थ पूछ देगा, कभी कार्बनिक पदार्थ, कभी मृदा जल, कभी मृदा वायु। तो ये जो सॉइल कंपोनेंट होते हैं वहीं से रिलेटेड क्वेश्चन है। तो यहाँ पे खनिज पदार्थ जो होते हैं दोस्तों वो कितने होते हैं? तो यहाँ पे खनिज पदार्थ पैंतालीस परसेंट पाए जाते हैं मृदा में, ये आपका सी क्वेश्चन सही हो जाएगा। अगला है, बालू मृदा में नमी ज्ञात करने का श्रेष्ठ यंत्र है। तो पहला ऑप्शन है जिप्सम ब्लॉक, दूसरा है न्यूट्रॉन नमी मीटर, तीसरा है टेंसियोमीटर। तो यहाँ पे देखेंगे आप, ये जितने जिप्सम ब्लॉक, न्यूट्रॉन नमी मीटर और टेंसियोमीटर, ये तीनों जो यंत्र हैं ये मृदा की नमी को ज्ञात करते हैं, लेकिन एग्जाम में ज़्यादातर ये टेंसियोमीटर ही पूछा जाता है। और जब अगर बालू मृदा की बात कर रहा है तब भी इसका करेक्ट आंसर टेंसियोमीटर ही होगा, ठीक है। फिर अगला क्वेश्चन है कि निम्न में से मूल चट्टान का उदाहरण, दो चट्टानें तीन प्रकार की होती हैं, उसमें से ही मूल चट्टान पूछ रहा है कौन सी है। तो इसमें कौन सा उसका उदाहरण है? पहला है बालू पत्थर, दूसरा ग्रेनाइट, तीसरा जिप्सम, फिर मार्बल, ठीक है। तो यहाँ पे करेक्ट जो आंसर है आपका वो क्या हो जाएगा, मूल चट्टानें जो होती है दोस्तों वो आग्नेय चट्टानें होती है। अब यहाँ पे आग्नेय चट्टानों का उदाहरण जो है वो हो जाएगा ग्रेनाइट, ठीक है, बी ऑप्शन।
फिर अगला क्वेश्चन है, दलहनी फसलों में एन पी के का अनुपात क्या होता है? देखिए यहाँ पे दलहनी फसलों को के बारे में पूछा गया, कभी कभार खाद्यान्न फसलों के बारे में पूछ देता है। तो सबसे पहले हम ऑप्शन पहला देखेंगे, दो अनुपात एक अनुपात एक, फिर है चार अनुपात दो अनुपात एक, फिर है एक अनुपात दो अनुपात एक, फिर है सात अनुपात चार अनुपात एक। तो यहाँ दलहनी फसलों की अगर बात करता है तब एक अनुपात दो अनुपात एक हो जाएगा। एन पी के का इसी रेशियो के अनुसार से मतलब हम खेत में खाद डालते हैं, उर्वरक जो प्रयोग करते हैं। अगर खाद्यान्न की बात करता तब चार दो एक हो जाता, ठीक है, लेकिन यहाँ जो करेक्ट आंसर है वो है एक दो एक। फिर है एसएसपी उर्वरक में सल्फर की मात्रा कितनी पाई जाती है? आप ध्यान से समझना, यहाँ पे हम सल्फर पूछ रहे हैं और अगर फास्फोरस पूछते तो अलग बात हो जाती, यहाँ पे सल्फर पूछ रहे हैं तो बारह, सोलह, बाईस और उन्नीस। तो जो सल्फर पाई जाती है यहाँ पे बारह परसेंट होगा। अगर हम फास्फोरस की बात करते तो वो सोलह परसेंट पाई जाती है, लेकिन इसका जो करेक्ट आंसर होगा पहला होगा। अगला क्वेश्चन है, पौधों के लिए सबसे उपयुक्त जल कौन सा है? पौधों के लिए सबसे उपयुक्त जल कौन सा है? गुरुत्वीय जल, आर्द्रताग्राही जल, केशिका जल, रवों का पानी, ठीक है। तो यहाँ पे जो पौधे, जो ऐसा जल पूछा है जो पौधे ग्रहण करते हैं, तो इसका करेक्ट जो आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा केशिका का जल। और यह क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है, इन सभी जलों में से यही पूछा जाता है ज़्यादातर एग्जाम में, ठीक है। ये रंध्रों द्वारा रोक लिया जाता है। फिर अगला क्वेश्चन है, मटर के खेत में सहजीविता करने वाला राइजोबियम जीवाणु है। मतलब मटर के खेत में कौन सा ऐसा जीवाणु है जो साथ साथ में नत्रजन को स्थिरीकरण करता है उसके साथ? तो राइजो Rhizobium meliloti, Rhizobium japonicum, Rhizobium trifolii, Rhizobium leguminosarum. तो ये जो मटर होती है दोस्तों, इसमें जो जीवन यापन करता होता है राइजोबियम लेगुमिनोसेरम, ये इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा चौथा डी। फिर अगला क्वेश्चन है चवालीस नंबर कि भारत में हरी खाद सबसे उपयुक्त फसल है। इस क्वेश्चन को बहुत ध्यान से बारीकी से समझ लीजिए। यहाँ पे कह रहा है कि सबसे उपयुक्त फसल है। उपयुक्त की अगर बात करता है तो यहाँ पे पहला ऑप्शन है सनई, दूसरा पर्सन, फिर लोबिया, फिर धैंचा। तो उपयुक्त जो होता है वो सनई हो जाता है। और इसको कई तरीके से क्वेश्चन ये पूछ देता है, कभी पूछ देता है सबसे जल्दी कौन सा ऐसा हरा हरी खाद है जो नत्रजन स्थिरीकरण करती है, तो धैंचा हो जाएगा। सबसे उपयुक्त सनई हो गई, सबसे ज़्यादा हो जाता है सैंजी। तो ये कई तरीके के क्वेश्चन रहते हैं, तो आपको ये तो सिलेबस में ही पढ़ना रहता है। तो यहाँ जो इसका करेक्ट आंसर है वो सनई है।
फिर है एम ओ पी सब उर्वरक में पोटास की मात्रा होती है। तो जितने भी उर्वरक हैं उनमें से कभी कभार एक से ऐसे ही कुछ पूछ दिया जाता है। एम ओ पी हो गया, डी ए पी में, डी ए पी में जैसे नाइट्रोजन पूछ दिया, किसी में कुछ पूछ दिया, तो आपको ये सभी क्वेश्चन अच्छे से रीड कर लेने हैं। तो पहला ऑप्शन है छियालीस, दूसरा है छत्तीस, फिर है साठ, फिर है अठारह। अब यहाँ पे पोटास पूछ रहा है दोस्तों, तो एम ओ पी में जो पोटास होती है वो पाई जाती है साठ परसेंट, ठीक है, कितना पाई जाती है, साठ परसेंट। तो अगला क्वेश्चन है, एक हेक्टेयर क्षेत्रफल कितने एकड़ के बराबर होता है? और बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, कभी ये पूछ देता है कि एक हेक्टेयर कितने एकड़ के बराबर होता है, कभी ये पूछ दिया जाता है कि एक एकड़ बराबर कितना हेक्टेयर होता है। तो ये सब आप अच्छे से रीड कर लेंगे। तो यहाँ पे जो करेक्ट आंसर होगा वो पहला ऑप्शन है कि जीरो दशमलव चार जीरो पाँच एकड़, दूसरा है दो पाँच दशमलव दो पाँच एकड़, फिर है दो दशमलव चार सात एकड़, फिर अगला है ऑप्शन जीरो दशमलव दो चार सात एकड़। तो एक हेक्टेयर जो होता है वो किसके बराबर होता है, दो दशमलव चार सात एकड़ के, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, जब एक ही पौधे पर नर तथा मादा फूल भिन्न भिन्न स्थानों पर हों तब क्या होता है? तो इसमें ऑप्शन पहला है जैसे डाय डायोसियस, दूसरा है गाइनोडायोसियस, फिर है मोनोसियस, फिर है इनमें से कोई नहीं। तो यहाँ जो आंसर होगा वो हो जाएगा मोनोसियस। क्या होगा, मोनोसियस। अगला है, आम में प्रवर्धन की सबसे उपयुक्त विधि है टी बडिंग, गूटी विधि, विनियर ग्राफ्टिंग, बीज। तो जो आम में प्रवर्धन की सबसे अच्छी विधि होती है वो होती है विनियर ग्राफ्टिंग। क्या होती है, विनियर ग्राफ्टिंग। फिर अगला क्वेश्चन है, कॉफ़ी की फैमिली क्या है, ठीक है। अब देखिए ये सभी जो क्वेश्चन चल रहे हैं ये हार्टिकल्चर से चल रहे हैं, ये पंद्रह क्वेश्चन रहेंगे, इसमें पोमोलॉजी, वेजिटेबल साइंस और जो भी फ्लोरिकल्चर रहेंगे उसके सारे क्वेश्चन हैं। तो यहाँ पहला ऑप्शन है सेपेंडेसी, फिर है टिलिएसी, फिर है रूबिएसी, रूबेसी, फिर है ब्रोमोलिएसी। जो काफ़ी की फैमिली होती है वो होती है रूबेसी। यहाँ पे आंसर हो जाएगा सी, ठीक है। फिर अगला है, आलू में कंद का हरापन किसके कारण होता है? बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन और बहुत ज़्यादा एग्जाम में पूछा जाने वाला क्वेश्चन है। तो सेनिग्रीन, क्लोरोप्लास्ट, सोलेनिन, ओलियोरेजिन, ठीक है। तो यहाँ पे जो करेक्ट आंसर होगा हरापन किसके कारण होगा, तो यहाँ पे हो जाएगा सेनिग्रीन, सॉरी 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 ये हो जाएगा सोलेनिन, ठीक है। ऐसे ही ध्यान रखना, देखिए हमसे कन्फ्यूजन हो गया, जैसे से से तुरंत मैंने देखा, ध्यान से नहीं देखा, ये सोलेनिन होगा जो इसमें करेक्ट आंसर हो जाएगा सी हो जाएगा, ठीक है। फिर अगला क्वेश्चन है, सबसे ज़्यादा फास्फोरस युक्त फल कौन सा है? काजू, बादाम, अखरोट, शरीफा। तो यहाँ पे फास्फोरस पूछ रहा है, तो आपको क्या करना है, जितने भी ये पोषक तत्व होते हैं जैसे फास्फोरस है, कैल्शियम है, या फिर मान लीजिए नत्रजन है, या कुछ भी मतलब कुछ भी पूछता है उससे रिलेटेड जो भी पूछता है आप उसको वसा है आप अच्छे से रीड कर लें, ठीक है। तो यहाँ पे जो करेक्ट आंसर हो जाएगा वो होगा बादाम। जो फास्फोरस सबसे ज़्यादा पाई जाती है बादाम पाई जाती है। और यहाँ पे कैल्शियम, फास्फोरस और वसा और यही सब चीज़ें पूछते हैं, इससे ज़्यादा कुछ नहीं पूछा जाता है। प्रोटीन पूछ देते हैं कभी कभार। फिर है अनानास के फल का प्रकार क्या है। अब जितने भी फल के प्रकार हैं आप उनको अच्छे से रीड कर लेंगे, वहाँ से भी एक क्वेश्चन पूछ ही दिया जाता है एग्जाम में ज़्यादातर। तो यहाँ पहला ऑप्शन है साइकोनस, दूसरा है कैप्सूल, तीसरा है सोरोसिस, चौथा है सरस। जो अनानास होता है वो होता है सोरोसिस, ठीक है। तो यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा सी। फिर अगला है आम का खाने योग्य भाग क्या होता है? तो पेरिकार्प, एंडोकार्प, मेजोकार्प और प्लेसेंटा। तो यहाँ दोस्तों जो आम में खाया जाता है वो मीजोकार्प खाया जाता है, जिसको बोलते हैं मध्य फलभित्ति, ठीक है, मीजोकार्प। कुछ ऐसे टर्म होते हैं जिसको आपको इंग्लिश और हिंदी दोनों याद रखने चाहिए, तो वो एग्जाम में आते हैं तो कभी कभार ऐसा होता है आपको आते हुए क्वेश्चन भी आपका छूट जाता है। तो आप ज़्यादातर कुछ ही ऐसे शब्द होते हैं जिनको इंग्लिश और हिंदी दोनों में याद रखते हुए चलना रहता है, तो ऐसे याद याद रखेंगे। फिर सब्जियों की डिब्बाबंदी के लिए नमक की उपयुक्त मात्रा होती है। तो यहाँ पहला ऑप्शन है पाँच परसेंट, दूसरा है दो परसेंट, फिर है आठ परसेंट, फिर है दस परसेंट। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा दो परसेंट, ठीक है। फिर अगला क्वेश्चन है C F T R I central food technological research institute, इसका फुल नेम होता है central food technological research institute. ये कहाँ स्थित है पूछ रहा है। तो पहला ऑप्शन है कर्नाटक, दूसरा है महाराष्ट्र, तीसरा है तमिलनाडु, चौथा है मध्य प्रदेश। तो इसका जो करेक्ट आंसर होगा वो हो जाएगा कर्नाटक, और यह एग्जाम में पूछा जा चुका है। फिर आम का जन्म स्थान क्या है, ये बहुत ज़्यादा पूछा जाता है। तो यहाँ पर देखेंगे पहला ऑप्शन है ब्राज़ील, दूसरा है चीन, फिर अफगानिस्तान, फिर है भारत। तो जो आम का जन्म स्थान होता है वो होता है भारत, या कभी कभार लिख के आ जाता है इंडो बर्मा, ठीक है। तो आप ध्यान रखेंगे इंडो बर्मा या भारत, ठीक है। फिर अगला क्वेश्चन है नींबू के लिए उपयुक्त जलवायु क्या है, बहुत इंपॉर्टेंट है। तो यहाँ पे देखेंगे ट्रॉपिकल, सब ट्रॉपिकल, टेम्परेट या आल। तो इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा सब ट्रॉपिकल, ठीक है।
अगला क्वेश्चन है, पीथियम अफानी डर्मेटम संबंधित है stem rot, root rot, powdery mildew या डैम्पिंग ऑफ। तो पीथियम अफानी डर्मेटम जो होता है दोस्तों वो होता है डैम्पिंग ऑफ से संबंधित होता है, सॉरी ये चौथा ऑप्शन हो जाएगा डैम्पिंग ऑफ। ठीक है, अगला क्वेश्चन है, फूलों को सजाने की जापानी कला कहलाती है। जो फूलों को सजाने की जापानी कला होती है उसको क्या कहते हैं? इकेबिना, बोनसाई, टोपियरी या सभी। तो आप इसमें से जो करेक्ट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा इकेबेना। ठीक है, ये इसका करेक्ट आंसर है। अगला क्वेश्चन है, ग्लेडियोलस की फैमिली क्या है? कंपोजिटी, रोजेसी, इरिडेसी, एस्ट्रेसी। ठीक है, तो यहाँ पे जो इसका करेक्ट आंसर होगा वो हो जाएगा इरिडेसी। ठीक है, तो ये आज के साठ क्वेश्चन थे दोस्तों। इसमें मैंने जैसे ये हार्टिकल्चर है तो कुछ जगह से ऐसे क्वेश्चन हैं जो मैंने नहीं रखे हैं फ़िलहाल, नेक्स्ट जो पेपर रहेगा उसमें से हम उसमें रख देंगे। तो आपको अगर वीडियो पसंद आया है तो अपने दोस्तों तक इसे शेयर ज़रूर करें और कमेंट करके ज़रूर बताएं कि ये वीडियो आपको कैसा लगा और हमें मतलब किस किस टॉपिक से रिलेटेड वीडियो बनाने चाहिए, जिस चीज़ की आपको ज़रूरत होती है आप हमें कमेंट कर सकते हैं। जितने ज़्यादा कमेंट होंगे हम आपको उस तरीके से उसी टॉपिक पे वीडियो बनाते रहेंगे। और आप अच्छे से तैयारी करने के लिए आप मेरे चैनल पे विजिट कर सकते हैं agri udaan पे, वहाँ पर आप वहाँ पर आपको टॉपिक वाइज काफ़ी क्वेश्चन मिल जाएंगे जो आपको एग्जाम में काफ़ी हेल्प करेंगे और प्रैक्टिस सेट तो बहुत ही ज़्यादा मिल जाएंगे। तो आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।